अभी हम श्वसन तंत्र respiratory system के क्वेश्चन कर रहे हैं, जिसमें हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु श्वसन तो करता है परंतु श्वसन अंग नहीं होता है? तो ऐसा कौन सा जंतु है? वह है केंचुआ। केंचुआ क्या करता है? श्वसन करता है, लेकिन इनमें कोई श्वसन अंग नहीं होता है। केंचुआ जो होता है त्वचा द्वारा श्वसन करता है। मेंढक जो होता है वो टैडपोल, लार्वा, गिल्स से श्वास करता है और जो कॉकरोच होते हैं वो क्या करते हैं? ट्रैकिया से सांस लेते हैं। तो इतनी सारी जो हमारी ऑप्शन के बारे में हो गई। जो कॉकरोच थे वो ट्रैकिया से करता है और मेंढक का जो है वो अपने टेडपोल की अवस्था में लार्वा से करता है, फिर गिल्स से करता है और अपनी स्किन से भी करता है। और केंचुआ तो हो गया, इनमें कोई श्वसन अंग नहीं होता है, लेकिन वह अपनी त्वचा से श्वसन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलचट्टे में श्वसन अंग कौन सा होता है? जो तिलचट्टा होता है उनमें श्वसन करने के लिए जो श्वसन अंग होता है वह कौन सा होता है? तो आंसर है ट्रैकिया। ये श्वसन जो होते हैं वो ट्रैकिया से करते हैं। जो बड़े जीव होते हैं वो फेफड़े में श्वसन करते हैं, जैसे कि हो गए हम मनुष्य और मेंढक, कुत्ता आदि। लेकिन मछलियां जो होती हैं वो श्वसन किससे करती हैं? गिल्स से करती हैं। तो यहाँ पे हमसे ट्रैकिया के तिलचट्टे के बारे में पूछा था, तो हम क्या लगा देंगे? ट्रैकिया। आगे बढ़ते हैं, कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कहाँ पे होता है? जो हमारी सेल होती है उसमें भोजन हो गया या ग्लूकोज हो गया, इनका ऑक्सीकरण जो होता है वह कहाँ पर होता है? आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में। कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। कोशिका में राइबोसोम पाया जाता है, इसमें प्रोटीन का संश्लेषण होता है, इसलिए राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। कोशिका द्रव पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका दोनों में ही पाया जाता है। जो कोशिका द्रव होता है वो जंतु कोशिका और पादप कोशिका दोनों में ही पाया जाता है। और इस कोशिका द्रव्य में 90% क्या होता है? वाटर होता है, और जो 10% होता है उसमें खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन आदि सभी पाए जाते हैं। कोशिका द्रव्य कोशिकाओं को सूखने से बचाने के कार्य करता है। ठीक, इतनी बातें हमें इसमें समझ में आ गई। देखिए दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण से कितने ATP अणु प्राप्त होते हैं? तो ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण से कितने अणु प्राप्त होंगे? 38 अणु प्राप्त होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटीपी संश्लेषण की क्रिया क्या है? तो एटीपी संश्लेषण की जो क्रिया है वह कैसी है? आंसर हो जाएगा ऊर्जा शोषी, ऊष्मा शोषी हो जाएगा एटीपी संश्लेषण की जो क्रिया होती है वह, जिसको कि एंडरजॉनिक भी कहा जाता है इंग्लिश में। नेक्स्ट है, श्वसन में कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित में विखंडित हो जाते हैं। जो हमारी श्वसन की क्रिया होती है, श्वसन की प्रोसेस होती है, उनमें कार्बोहाइड्रेट किस में विखंडित होते हैं? तो जो कार्बोहाइड्रेट रहते हैं हमारे शरीर में, तो श्वसन की क्रिया के समय ये कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडित हो जाते हैं। यह श्वसन जो होता है एक अपचयी प्रक्रिया होता है, यानी कि कैटाबॉलिज्म प्रोसेस। यदि आपसे पूछे कि जो श्वसन होती है वो कैसी प्रक्रिया होती है, तो श्वसन क्या होती है? कैटाबॉलिज्म प्रोसेस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए वही क्वेश्चन पूछ लिया कि श्वसन क्या होता है। तो श्वसन अभी मैंने आपको बताया है कि कैटाबॉलिज्म होता है, यानी कि अपचयन प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 ग्राम ग्लूकोज के संपूर्ण ऑक्सीकरण से कितने अणु एटीपी के बनते हैं? तो 1 ग्राम अगर ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होगा पूर्ण, तो कितने अणु एटीपी के बनेंगे? आंसर हो जाएगा 38 एटीपी के अणु बनेंगे। ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट का मोनोसैकेराइड होता है, जो क्या होता है? जल में घुलनशील होता है। सुक्रोज एक अणु ग्लूकोज तथा एक अणु फ्रुक्टोज के मिलने से बनता है। यह कार्बोहाइड्रेट का क्या होता है? डाइसैकेराइड होता है। विटामिन सी जो होती है इसकी वैज्ञानिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, और इसकी कमी से क्या होता है? स्कर्वी नामक रोग होता है। आगे बढ़ते हैं, कोशिकाओं में तत्कालीन ऊर्जा उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से एक लिया जाता है। तो कोशिकाओं में हमें इंस्टेंट एनर्जी प्राप्त करने के लिए कौन सी चीज़ें हमको लेनी चाहिए? आंसर हो जाएगा ग्लूकोज। जैसे कि कार्बो में क्या होता है, बहुत अधिक इंस्टेंट एनर्जी देने का जो है शक्ति या पावर रहती है, तो ग्लूकोज भी उसी का ही एक पार्ट है। तो ग्लूकोज क्या करता है? इंस्टेंट एनर्जी देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली निम्नलिखित की सहायता से सांस लेता है। तो मछली मैंने आपको बताया था कि किसकी वजह से सांस लेता है, उनमें गिल से पाया जाता है जिसकी वजह से वो पानी में सांस लेता है। और जब मछली को बाहर निकाल लिया जाता है तो वह सांस लेने में असमर्थ हो पाती है, सांस नहीं ले पाती, इसलिए वह मर जाती है। और जो हम मनुष्य रहते हैं वो हम सांस कहाँ से लेते हैं? फेफड़े से लेते हैं। और जो मेंढक रहते हैं उनका मुख्य जो श्वसन अंग है मुख गुहा, त्वचा और फेफड़ा से लेते हैं। और ये जब टेडपोल की अवस्था में रहते हैं, लार्वा की अवस्था में रहते हैं, तब वो टेडपोल से सांस लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस में ऊर्जा का उत्पादन होता है? तो इनमें से कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा ऊर्जा का उत्पादन होता है? तो आंसर हो जाएगा श्वसन। श्वसन की प्रक्रिया में क्या होती है? ऊर्जा मुक्त होती है और ये कार्बन डाइऑक्साइड और जल में तोड़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पादप अंगों में से कौन सा अंग श्वसन अंग है? तो इनमें से कौन सा अंग श्वसन अंग होता है? तो आंसर हो जाएगा पत्ती। जो पादप होते हैं वो सांस किससे लेते हैं? पत्तियों से सांस लेते हैं। पादप में श्वसन पत्ती के द्वारा होता है। और कुछ जानकारियां इससे हम ले लेते हैं, जैसे फूल के अध्ययन को क्या कहा जाता है? फूल के अध्ययन को एंथोलॉजी कहा जाता है। जड़ जो होते हैं पौधे को स्थिरता प्रदान करता है, जल एवं खनिज लवण का अवशोषण करता है, भोजन संग्रह करने का काम करता है। और पौधों में जो पत्ती के द्वारा क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन तथा श्वसन का कार्य किया जाता है। तो पत्तियों द्वारा तीन कार्य किया जाता है, प्रकाश संश्लेषण भी पत्तियां ही करते हैं, वाष्पोत्सर्जन भी करते हैं और श्वसन का काम भी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? तो जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, मैंने अभी आपको बताया है किसमें होती है, पेड़ों की पत्तियों में होती है। जो प्रकाश संश्लेषण हो गया, वाष्पोत्सर्जन हो गया और श्वसन, ये सभी क्रियाएं किसमें होती है? पेड़ के पत्तियों में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि दीर्घकालीन कठिन परिश्रम के पश्चात मांसपेशियों में होने वाली थकान किस कारण से अनुभव होती है? तो बहुत अधिक कठिन परिश्रम करने के पश्चात हमारी मांसपेशियों में जो थकान अनुभव होती है वह किसके कारण होता है? लैक्टिक एसिड के कारण होता है। लैक्टिक एसिड का जमाव हो जाता है मांसपेशियों में, जिसके कारण हमें थकान का अनुभव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, कहाँ पाचन एवं श्वसन मार्ग एक दूसरे को अतिक्रम करता है? ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पे हमारी जो पाचन होती है और श्वसन होती है दोनों एक दूसरे को अतिक्रम करता है? तो कौन सा हो जाएगा हमारा आंसर? स्वर यंत्र में। स्वर यंत्र लैरिंग्स को वॉइस बॉक्स, साउंड बॉक्स भी हम कहते हैं। लैरिंग्स में पाचन एवं श्वसन मार्ग एक दूसरे को अतिक्रमण करता है। ग्रसनी में भोजन का पाचन नहीं होता है, यह भोजन को मुख से अमाशय तक पहुंचाने का काम करता है। तो ग्रसनी का काम क्या हो गया कि हमारे मुख में जो भोजन है उसको अमाशय तक पहुंचाती है। और जहाँ पर लैरिंग्स होता है, जिसको हम साउंड बॉक्स या वॉइस बॉक्स कहते हैं, यहीं पर पाचन और श्वसन दोनों के रास्ते एक दूसरे को अतिक्रमण करते हैं।